हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में बात करेंगे biskhopra यानी कि monitor lizard के बारे में, क्योंकि हमारे समाज में इसको लेकर काफी ज्यादा भ्रांतियां यानी कि संशय फैला हुआ है। साइंस कहता है कि monitor lizard यानी कि biskhopra बिना जहर वाला प्राणी होता है। वहीं गांव के लोग इसे काफी विषैला प्राणी मानते हैं और समय-समय पर इसके काटने की वजह से बच्चों के, लोगों के या फिर जानवरों के मौत की खबर भी सामने आती है। तो सवाल उठता है कि अगर monitor lizard जहरीला नहीं होता है तो इसके काटने से मौत कैसे होती है। और एक बात मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि इसमें कोई डाउट नहीं है कि biskhopra यानी कि monitor lizard की कुछ प्रजातियां बेहद जहरीली होती है। तो इन स्पीसीज के बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, monitor lizard यानी कि biskhopra के भारत में मुख्यतः चार प्रजातियां पाई जाती है। उसमें से बंगाल monitor lizard और फॉरेस्ट monitor lizard सबसे ज्यादा देखा जाता है। ये जानवर रेप्टाइल की कैटेगरी में आता है और ये लिजर्ड यानी कि छिपकली के स्पेसीज का माना जाता है। Monitor lizard cold blooded animal होता है, यानी कि इसका खून ठंडा होता है और इसे धूप सेकने बाहर आना पड़ता है। काफी कम लोगों को ये बात पता है कि monitor lizard सांप को भी मारकर खा जाता है और काफी केसेज में इसे वेनेमस स्नेक्स यानी कि विषैले सांपों को मारकर खाते हुए भी देखा गया है। और ये तो आप सभी जानते ही हैं कि भारत में प्रति वर्ष लगभग 30 से चालीस हजार लोगों की मौत सांप के काटने की वजह से होती है। लेकिन एक रिसर्च ये भी बताता है कि अगर monitor lizard ना हो तो सांप के काटने की वजह से होने वाली मौत की संख्या एक लाख तक भारत में हो सकती है। तो इस मामले में monitor lizard हमारे ह्यूमन स्पीसीज और पेट एनिमल्स के लिए एक रक्षक की तरह काम करता है। अब अगर बात करें इसके जहरीले होने की, यानी कि monitor lizard जहरीला होता है या नहीं, तो मैं आपको बता दूं कि भारत में monitor lizard की जितनी भी प्रजातियां पाई जाती है उसके ऊपर काफी सारे रिसर्चेज हो चुके हैं और इस रेप्टाइल में किसी भी प्रकार के विषदंत या फिर विष की थैली नहीं मिली है। इस रेप्टाइल को दूसरे जानवर को कटवाकर भी देखा गया है और इन रिसर्च में भी दूसरे जानवर के शरीर में विष के होने की कोई पुष्टि नहीं हुई है। और इस प्रकार से भारत में जितने भी monitor lizard की कैटेगरी पाई जाती है, साइंस इन सभी को बिना विष वाला यानी कि नॉन वेनेमस मानता है। लेकिन मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि monitor lizard की कुछ प्रजातियां बेहद ही जहरीली यानी कि वेनेमस होती है। उनमें से एक होता है गिला मॉन्स्टर और दूसरा है बीडेड लिजार्ड। लेकिन ये दोनों ही प्रजातियां भारत में अब तक नहीं मिली है और ये प्रजातियां मोस्टली नॉर्थ वेस्टर्न मैक्सिको और साउथ वेस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स में पाया जाता है। अब सवाल उठता है कि अगर भारत में पाई जाने वाली सभी monitor lizards की स्पीसीज बिना जहर वाला होती है तो इसके काटने से लोगों की मौत या फिर जानवरों जैसे कि गाय की मौत कैसे होती है। तो मैं आपको बता दूं कि गांव में monitor lizard को लेकर लोगों के मन में काफी सारी मिथ, काफी सारी भ्रांतियां फैली हुई है और ये भी उनके मौत का एक कारण बनता है। इसके काटने से लोग हाइपर एंजाइटी और स्ट्रेस के शिकार हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनमें हार्ट अटैक जैसी सिम्टम्स भी देखने को मिली है। और ऐसे में पेशेंट में तुरंत होने वाली मौत का कारण monitor lizard का वेनम नहीं बल्कि हार्ट अटैक होता है। गांव में एक भ्रांति ये भी फैली हुई है कि जिस बॉडी पार्ट में ये monitor lizard काट ले, अगर उस बॉडी पार्ट को ही आप काट के अलग हटा दें तो इसका जहर आपके शरीर में नहीं लगेगा। शरीर के उस अंग को कुल्हाड़ी से काट कर अलग हटाने के केसेस भी और इसकी न्यूज भी सामने आई है। ऐसा करने से इंसानों की शरीर से काफी खून बह जाता है और ऐसे में इंसान की मौत वेनम की वजह से नहीं बल्कि खून के लॉस की वजह से होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि डिप्रेशन, एंजाइटी या स्ट्रेस ये सारे फैक्टर इंसानों में काम करती है, लेकिन इसके काटने से जानवरों जैसे कि भैंस या फिर गाय की मौत कैसे हो जाती है। तो मैं आपको बता दूं कि monitor lizard के स्किन में और इसकी सलाइवा में काफी सारे बैक्टीरिया और वायरस के स्पीसीज पाए गए हैं। ऐसे में जब ये रेप्टाइल किसी दूसरे जानवर को काट लेता है तो आप गौर करेंगे कि गाय या भैंस की मौत तुरंत नहीं होती है बल्कि 10, 15 या फिर महीनों दिन बाद होती है, क्योंकि इसके काटने के बाद प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिलने की वजह से उनमें वायरल इन्फेक्शन या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं और ऐसे में उस जगह पे गैंग्रीन हो सकती है, स्किन सड़ने लगता है, घाव निकल सकते हैं या कुछ केसेस में जानवरों में निमोनिया के केसेस भी देखने को मिले हैं और इस वजह से भी जानवरों की मौत होती है। इस monitor lizard के सलाइवा में टाइफी और ट्यूबरकुलिन बैक्टीरिया भी पाया गया है। वैसे इस monitor lizard के बारे में आपकी क्या राय है, हमें video के नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपकी कोई और हेल्थ इशू है तो आप हमें video के नीचे कमेंट करके या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेजेज करके भी बता सकते हैं। और ऐसे ही और अधिक हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।